नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube channel radha swada में आपका स्वागत है। आज हम मिक्स Dal tadka बनाएंगे जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। मैं यहाँ पे चना दाल और काली उड़द दाल का यूज़ करूँगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तड़का बनाने के लिए मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप चने की दाल और वन फोर्थ कप काली उड़द की दाल ली है। दोनों को मैंने अच्छे से धो लिया है। आप यहाँ तीन दाल या चार तरह की दाल का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे हम लेंगे एक बड़ा प्याज जिसे मैंने बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप कर लिया है। और यहाँ पे मैंने सात आठ लहसुन की कली, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च को एक साथ मिक्स करके चॉप कर लिया है। मैंने इसे चॉपर में चॉप किया है, आप इसे नाइफ से भी काट सकती हैं। और यहाँ पे मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है चॉप किया हुआ। और मसाले में हम लेंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा, नमक स्वाद अनुसार, आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर और यहाँ पे थोड़े से धनिया के पत्ती ली हैं और आधी छोटी चम्मच जीरा का पाउडर। तो चलिए हम तड़का बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, इसमें हम दोनों दालों को डाल देंगे। मैंने दाल को अच्छे से क्लीन करके धो लिया था। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड करूँगी, हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और अब हम इसे गैस पे चढ़ाएंगे बॉईल होने के लिए। गैस पे मैंने कुकर चढ़ा दिया है और इसे हम मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच सीटी आने तक कुक करेंगे। पाँच सीटी लग चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। कुकर ठंडा हो चुका है। अब हम देख लेते हैं दाल को। देखिए दाल हमारा बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में मैंने लगभग दो बड़ा चम्मच तेल गरम करने के लिए चढ़ा दिया था। और अब हम इसमें डालेंगे जीरा। जीरा को हम थोड़ा सा भून लेंगे। देखिए जीरा हमारा भून चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हमारा चॉप किया हुआ प्याज और इसे हम लगभग एक मिनट भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब देखिए प्याज हमारा लगभग भून चुका है। अब हम इसमें जो हमारा अदरक, लहसुन और मिर्ची चॉप किया हुआ है उसे डाल देंगे।
और इसे हम साथ में लगभग एक मिनट से डेढ़ मिनट तक भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब देखिए हमारे मसाले बहुत ही अच्छे से भून चुका है, इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें हमारा चॉप किया हुआ टमाटर ऐड कर देंगे और इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे हम कवर करके लगभग एक मिनट छोड़ देंगे ताकि हमारा टमाटर सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए हम इसे कवर कर देते हैं एक मिनट के लिए। एक मिनट हो चुके हैं, अब हम कवर हटा देते हैं। देखिए हमारे जो टमाटर है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे से गल गए हैं। अब हम इसमें ड्राई मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, गरम मसाला पाउडर, जीरा पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और सबको हम मिक्स करके इसमें हम एक से डेढ़ बड़ा चम्मच इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि मसाला जले नहीं। और इसे हम बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसे फिर से एक मिनट के लिए भूनने के लिए रख देंगे कवर करके। तो हम इसे फिर से कवर कर देंगे और बिल्कुल गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और एक मिनट भूनने देते हैं। एक मिनट हो चुके हैं, हम कवर हटा लेते हैं। देखिए हमारे मसाले के साइड से तेल बाहर निकल आया है, तो ये बहुत ही अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें बॉईल किया हुआ दाल डालेंगे। ये दाल हमारा बहुत ही अच्छे से बॉईल हुआ है, देखिए। इसे हम इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स कर देंगे। और अब हम इसे पानी ऐड करेंगे। तो दाल को आप जितना गाढ़ा या पतला रखना चाहते हैं उतना पानी ऐड कर ले। मैंने यहाँ पे आधा कप से थोड़ा सा कम ही पानी ऐड किया है। और इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे हम फिर से कवर करके एक से दो मिनट कुक करेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो हम इसे फिर से कवर कर देते हैं और कुक होने देते हैं। दो मिनट हो चुके हैं, अब हम कवर हटा लेते हैं और इसे हम मिक्स करेंगे। देखिए हमारा परफेक्ट tadka दाल बनके तैयार है। अब हम इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे, ये ऑप्शनल है। अब ये बन चुका है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा बहुत ही स्वादिष्ट मिक्स tadka दाल बनके तैयार है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है। इसे आप रोटी, नान या लच्छा पराठा के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। रेसिपी अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.